नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HARYana MEDIA NEWS पर। Vaastu के बारे में तो सभी जानते हैं। जो लोग vastu में विश्वास रखते हैं वो इसका महत्व भी बखूबी समझते हैं। हमारे जीवन की हर छोटी से बड़ी घटना, आदतें, व्यवहार, आवास, निवास, भौतिक वस्तु आदि सब कुछ vastu शास्त्र के अनुरूप ही होना चाहिए, क्योंकि इसी से ये संचालित होती हैं। आइए हम आपको बताते हैं कि vastu की कुछ ऐसे 16 उपाय जिनके बारे में आप जानकर, जिन्हें आप आजमा कर अपने जीवन में परेशानी से निजात पा सकते हैं और सफलता को छू सकते हैं। मुख्य द्वार दक्षिण दिशा में ही हो तो आर्थिक परेशानियां हमेशा घेरे रहती हैं। जहां तक हो सके ऐसे घर का चुनाव ना करें। ईशान यानी कि उत्तर पूर्व में 7 की संख्या में क्रिस्टल रखें, इससे घर में पॉजिटिव ऊर्जा बढ़ेगी व धन लाभ होगा। Amavasya के दिन घर की सफाई का नियम बनाएं तो आप महसूस करेंगे कि घर में एक पॉजिटिव एनर्जी बढ़ रही है। रोज़ जब भी घर में पोछा लगाएं तो पानी में थोड़ी सी हल्दी ज़रूर मिलाएं, इससे करने से आपको फ़ायदा होगा। घर के अंदर प्लास्टिक के फूल व पेड़ पौधे ना रखें, इससे दरिद्रता आती है और नेगेटिव एनर्जी का प्रभाव बढ़ता है। गुरुवार के दिन उत्तर दिशा में कमल के फूल को रखने से धन में वृद्धि होती है। पूर्व दिशा में बहुत ज़्यादा सामान रखने की वजह से एनर्जी का फ्लो नहीं हो पाता, जिससे घर में बाधाएं आती हैं। उस दिशा में रखा हुआ सामान हटा दें, तुरंत पैसे से संबंधी चिंताएं कम होने लगेंगी। किचन में रात के जूठे बर्तन रखने से बिजनेस में नुकसान होता है। आप ऐसा ना करें, रात को ही किचन को साफ कर लें। बेडरूम में पानी को रखना वर्जित है। ऐसा करने से व्यक्ति हमेशा कर्ज व उधार में फंसा रहता है, इसलिए बेडरूम में पानी भरकर कभी भी ना रखें। अग्निकोण यानी कि दक्षिण पूर्व दिशा में रोजाना शाम को कपूर जलाने से धन में वृद्धि होती है। तिजोरी में परफ्यूम ना रखें, इससे बहुत बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। प्रत्येक पूर्णिमा के दिन दहलीज पर हल्दी से स्वास्तिक बनाएं। ऐसा करने से जो आपका कर्ज है वो कम होने लगेगा। घर का मुख्य दरवाज़ा अगर ख़राब हो या पूरी तरह से ना खुलता हो तो इससे धन हानि होती है। इसे फ़ौरन ठीक करवाएं व कर्ज व नेगेटिव एनर्जी से बचें। दक्षिण की दीवार पर मंदिर होने से बड़े-बड़े संघर्ष सामने आते हैं और वो कभी-कभी व्यक्ति दिवालिया भी कर जाते हैं।
कृपया इसे हटाकर ईशान में स्थापित करें। घर में वर्ष में दो बार कोई भी पूजा या हवन करवाएँ। ऐसा करने से कर्ज को प्रभावित करने वाली ऊर्जा खत्म होकर धन ऊर्जा बढ़ती है। इससे vastu देवता भी प्रसन्न होते हैं। बढ़ते हैं अपने आखिरी उपाय की ओर। जिस घर में ज़्यादा कलह होता हो, वहाँ पर धन संबंधी चिंताएँ लगातार बनी रहती हैं व समय के साथ बढ़ती हैं। ऐसा किसी बड़े vastu दोष के कारण हो सकता है। कृपया किसी अच्छे वास्तुशास्त्री से परामर्श लें तथा इसे ठीक करवाएँ। देवउठनी एकादशी को तुलसी एकादश भी कहा जाता है। तुलसी को साक्षात लक्ष्मी का निवास माना जाता है, इसलिए कहा जाता है कि जो भी इस मास में तुलसी के समक्ष दीप जलाता है उसे अत्यंत लाभ प्राप्त होता है। इस दिन तुलसी विवाह का आयोजन भी किया जाता है। तुलसी जी का विवाह शालिग्राम से कराया जाता है। मान्यता है कि इस प्रकार के आयोजन से सौभाग्य की प्राप्ति होती है। तुलसी शालिग्राम का विवाह करने से वही पुण्य प्राप्त होता है जो कि माता पिता को अपनी पुत्री के कन्यादान से मिलता हो। शास्त्रों और पुराणों में उल्लेख है कि जिन लोगों के यहाँ कन्या नहीं होती, यदि वो तुलसी का विवाह करके कन्यादान करें तो ज़रूर उनके यहाँ कन्या होगी। इस आयोजन की विशेषता ये होती है कि विवाह में जो रीति रिवाज होते हैं उसी तरह तुलसी का विवाह उसके लिए सभी कार्य कराए जाते हैं और साथ ही विवाह से संबंधित मंगल गीत भी गाए जाते हैं। आइए नज़र डाल लेते हैं एक बार पूजन विधि पर। जिस गमले में तुलसी का पौधा लगा है उसे गेरू आदि से सजाकर उसके चारों ओर मंडप बनाकर उस पर सुहाग के प्रतीक की चुनरी को उड़ा दें। इसके अलावा गमले को भी साड़ी में लपेट दें और उसका श्रृंगार करें। इसके बाद सिद्धि विनायक श्री गणेश सहित सभी देवी देवताओं और श्री शालिग्राम जी का विविधित पूजन करें। एक नारियल दक्षिणा के साथ टिका के रूप में रखें और भगवान शालिग्राम की मूर्ति का सिंहासन हाथ में लेकर तुलसी जी की सात परिक्रमा कराएं। इसके बाद आप आरती करें। भगवती तुलसी मूल प्रकृति की ही प्रधान अंश हैं। प्रारंभ में वो गोलोक में तुलसी नाम की गोपी थी। भगवान के चरणों में उनका अतिशय प्रेम था। रासलीला में उनकी श्री कृष्ण के प्रति अनुरक्ति को देखकर राधा जी ने कुपित होकर उन्हें मानव योनि में जन्म लेने का शाप दिया था। इससे वो भारतवर्ष में राजा धर्मध्वज की पुत्री हुई। गोलोक में ही सुदामा नाम का एक गोप भी था जो कि भगवान श्री कृष्ण का मुख्य पार्षद था। उसे भी किसी कारण क्रुद्ध होकर राधा जी ने दानव योनि में जन्म लेने का श्राप दिया था। उनके श्राप से अगले जन्म में वे सुदामा शंखचूड़ दानव बना। ब्रह्मा जी की प्रेरणा से भगवती तुलसी का शंखचूड़ दानव से गंधर्व विवाह संपन्न हुआ। ब्रह्मा जी का वरदान पाकर उस दानव ने अपने पराक्रम के द्वारा देवताओं को स्वर्ग से निष्कासित कर उस पर अपना अधिकार कर लिया। देवतागण त्रस्त होकर भगवान श्री विष्णु की शरण में गए। उसके बाद भगवान श्री विष्णु ने देवताओं को शंखचूड़ के जन्म एवं वरदान आदि की सब कथा सुनाई तथा उसकी मृत्यु का उपाय बताते हुए उसे मारने के लिए भगवान शंकर को एक त्रिशूल प्रदान किया था। ये भी बताया था कि तुलसी का सतीत्व नष्ट होने पर उसकी मृत्यु संभव हो सकेगी। इसका भी आश्वासन भगवान श्री विष्णु ने देवताओं को दिया। अपनी कथा अनुसार भगवान श्री विष्णु ने छल पूर्वक तुलसी का सतीत्व नष्ट किया। उधर भगवान शंकर के त्रिशूल द्वारा शंखचूड़ का वध कर डाला। पतिव्रता तुलसी को भगवान के द्वारा छल पूर्वक अपने सतीत्व को नष्ट करने की जानकारी हुई तो अत्यंत शोक संतप्त में होकर उन्होंने भगवान को पाषाण होने का श्राप दे दिया था। तुलसी की करुणिक अवस्था को देखकर उसे समझाते हुए भगवान ने कहा कि हे भद्रे, तुमने भारत में रहकर मेरे लिए बहुत समय तक तपस्या की है और साथ ही इस शंखचूड़ ने भी उस समय तुम्हारे लिए दीर्घ समय तक तपस्या की थी। तुम्हें पत्नी रूप में प्राप्त करने के बाद अंत में वो गोलोक चला गया। अब मैं तुम्हारी तपस्या का फल प्रदान करना उचित समझता हूँ। तुम्हारा ये शरीर गंडकी नदी के रूप में प्रसिद्ध होगा। तुम्हारा केश समूह पुण्य वृक्ष के रूप में प्रकट होगा, जो तुलसी नाम से प्रसिद्ध होगा। देव पूजन में प्रयुक्त होने वाले समस्त पुष्पों और पत्रों में तुलसी की प्रधानता होगी। सभी लोकों में निरंतर तुम मेरे सान्निध्य में रहोगी। इतना ही नहीं, मैं भी तुम्हारे श्राप से पाषाण बनकर भारतवर्ष में गंडकी नदी के तट के समीप निवास करूंगा। चारों वेदों को पढ़ने तथा तपस्या करने से जो पुण्य प्राप्त होता है वो पुण्य शालग्राम शिला के पूजन से निश्चित रूप से सुलभ हो जाता है। उसी समय तुलसी के शरीर से गंडकी नदी उत्पन्न हुई और भगवान श्री हरि उसी के तट पर मनुष्यों के लिए पुण्यप्रद शालग्राम बन गए। पुराणों में उल्लेख मिलता है कि ब्रह्मा जी कहते हैं कि यदि तुलसी के आधे पत्ते से भी प्रतिदिन भक्ति पूर्वक भगवान की पूजा की जाए तो वो स्वयं आकर दर्शन देते हैं। अपनी लगाई हुई तुलसी जितना ही अपने मूल का विस्तार करती है, उतने ही सहस्त्र युगों तक मनुष्य ब्रह्मलोक में प्रतिष्ठित होता है। यदि कोई तुलसी संयुक्त जल में स्नान कराता है तो वो सब पापों से मुक्त होकर भगवान श्री विष्णु के लोक में आनंद का अनुभव करता है।
जो व्यक्ति तुलसी का संग्रह करता है और लगाकर तुलसी का वन तैयार कर देता है, वो उतने ही पाप मुक्त हो ब्रह्म भाव को प्राप्त करता है। जिसके घर में तुलसी का बगीचा विद्यमान है, उसका घर तीर्थ के समान है और वहाँ यमराज के दूत नहीं जाते। तुलसी वन सब पापों को नष्ट करने वाला, पुण्यमय तथा अभीष्ट कामनाओं को देने वाला है। जो श्रेष्ठ मानव तुलसी का बगीचा लगाते हैं, वो यमराज को नहीं देखते। जो मनुष्य तुलसी काष्ठ संयुक्त गंध धारण करते हैं, क्रियामाण पाप उसके शरीर का स्पर्श नहीं करता। जहाँ तुलसी वन की छाया होती है, वहीं पर पितरों की तृप्ति के लिए श्राद्ध करना चाहिए। जिसके मुख में, कान में और मस्तक पर तुलसी का पत्ता दिखाई देता है, उसके ऊपर यमराज की दृष्टि नहीं डाल सकते, फिर तो दूतों की बात ही क्या है। जो प्रतिदिन आदर पूर्वक तुलसी की महिमा सुनता है, वो अपने सभी पापों से मुक्त होकर ब्रह्मलोक को जाता है। मान्यता है कि कार्तिक मास में तुलसी के पास दीपक जलाने से अनंत पुण्य की प्राप्ति होती है। तुलसी को साक्षात लक्ष्मी का निवास भी माना जाता है, इसलिए कहा जाता है कि जो इस मास यानी कि कार्तिक मास में तुलसी के समक्ष दीप जलाता है, उसे अत्यंत लाभ व वैभव की प्राप्ति होती है। ऐसे ही vastu से जुड़ी और जानकारियों के लिए देखते रहिए haryana MEDIA NEWS।